हिंदी भाषा के अंदर अनेक तरह के मुहावरे और लोकोक्तियाँ शामिल किए गए हैं, जिनका वाक्य प्रयोग होने पर वाक्य बड़ा ही सुंदर व रोचक बन जाता है। और आज का हमारा मुहावरा या लोकोक्ति है, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद है। यानी आज हम इस वीडियो के अंदर बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद मुहावरे या इस लोकोक्ति के अर्थ के बारे में जानेंगे। साथ ही हम बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद मुहावरे या लोकोक्ति के वाक्य प्रयोग के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद मुहावरे का अर्थ क्या होता है। यानी इस मुहावरे का अर्थ होता है अज्ञानी व्यक्ति गुणवान वस्तु की कदर नहीं जानता। दोस्तों, जब किसी अज्ञानी व्यक्ति को एक बहुत ही गुणवान वस्तु दे दी जाती है, पर वह व्यक्ति उस वस्तु के गुण के बारे में नहीं जानता है, इस कारण से वह उसे उपयोग में न लेकर उसे ऐसे ही फेंक देता है। इसी तरह से जब बंदर को अदरक दी जाती है तो वह उसके गुण के बारे में नहीं जानता और उसे ऐसे ही समझकर फेंक देता है। इस तरह से जब कोई व्यक्ति किसी वस्तु के गुण के बारे में नहीं जानता है तब वह अज्ञानी कहा जाता है। और इस तरह से जब कोई व्यक्ति गुणवान वस्तु की कदर नहीं जानता हो तब उसके लिए बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद मुहावरे का प्रयोग किया जाता है। यानी बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद मुहावरे या इस लोकोक्ति का अर्थ होता है अज्ञानी व्यक्ति गुणवान वस्तु की कदर नहीं जानता। और जहां पर अज्ञानी व्यक्ति गुणवान वस्तु की कदर नहीं जानता होने की बात होती है, वहीं इस मुहावरे का वाक्य प्रयोग किया जाता है। बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद मुहावरे या लोकोक्ति का वाक्य प्रयोग। पहला वाक्य प्रयोग, अनपढ़ लोगों को ज्ञान की बातें बताने से उन्हें कुछ समझ में नहीं आएगा, क्योंकि बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद है। दूसरा वाक्य प्रयोग, तुम्हें कभी पेड़े खाए नहीं और उसके बारे में बुरी बुरी बातें कर रहे हो, अरे यह तो वही बात हो गई, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। तीसरा वाक्य प्रयोग, जब सुशीला को पानी पूरी खाने को दी तो वह उसे खराब कहकर फेंकने लगी, तब उसके पास खड़ी रिया समझ गई, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। चौथा वाक्य प्रयोग, पालक की सब्जी बड़ी अच्छी होती है, पर कृतिका को इस बारे में क्या पता, यह तो वही बात हो गई, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद।
पांचवा vakya prayog, कृतिका शिमला की पहाड़ियों के बारे में बुरा कह रही थी, तभी मैंने कहा तुम तो कभी वहां पर गई नहीं और तुम उसके गुण के बारे में बता रही हो, यह तो वही बात हो गई, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद है। छठा vakya prayog, दिल्ली से आई महेश्वरी ने जब चाय को गंदा पानी कहा तो उसकी बहन समझ गई इसने कभी चाय पी नहीं और यह इसे गंदा पानी कह रही है, यह तो वही बात हो गई, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। दोस्तों, इस तरह से बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद मुहावरे का vakya prayog किया जाता है। अगर आप इस मुहावरे के बारे में किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप अपना प्रश्न कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप विभिन्न तरह के मुहावरों के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि अगले विभिन्न तरह के वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके और आप अनेक तरह के मुहावरों के बारे में ज्ञान हासिल कर सकें। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।